Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. तो स्वागत है आपका हमारे इस छोटे से वीडियो सेशन में। तो आज के इस वीडियो सेशन में मैं आपको लेकर जाने वाली हूँ बुनियाद सेशन में। तो यहाँ से मैंने अपने घर से इसकी स्टार्टिंग कर दी। मैं सुबह उठी, उठकर मैंने चाय वाय पी ली। उसके बाद मैं तैयार हो चुकी थी क्योंकि मुझे जाना था बुनियाद सेशन प्रोग्राम में समालखा में। वहाँ पर हमारे स्कूल के बच्चों को हमें लेकर जाना था और वहाँ पर बच्चों का रजिस्ट्रेशन कराना था। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि बुनियाद जो सेशन है वो क्या है, बुनियाद &super100 स्टूडेंट्स कौन से होते हैं। तो यहाँ पर हमारे स्कूल के बच्चे आ चुके थे और साथ साथ इनके पेरेंट्स भी यहाँ पर आए थे। तो ये हमारे स्कूल के बच्चे थे। इसमें से फिर मैंने मैम से पूछा कि क्या मैं आपको व्लॉग में ऐड कर सकती हूँ, तो मैम ने मुझे परमिशन दे दी। और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन के लिए लाइन लगी थी, पेरेंट्स के लिए अलग लाइन लाइन थी, बुनियाद सेशन में बुनियाद में जो बच्चे आएँगे उनके लिए अलग लाइन थी। तो मैंने मैम के साथ वीडियो रिकॉर्ड करनी शुरू कर दी क्योंकि यहाँ पर हमें आ, हम स्कूल से अलग एनवायरनमेंट में आए तो हमने सोचा यहाँ पर हम वीडियो रिकॉर्ड कर लेते हैं। इसके साथ साथ मैम के साथ साथ फिर यहाँ पर मुझे मिली रितु मैम, ये आ, मेरी बेस्ट फ्रेंड बन गई है और ये बहुत अच्छी है। इसके साथ इससे भी मैंने परमिशन ली और इसने मुझे हाँ कर दी। और फिर हम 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 दोनों यहाँ पर इस सेशन में आए। यहाँ पर वीडियो के माध्यम से हमें बताया गया बुनियाद के बारे में। अभी ये स्टार्टिंग थी बुनियाद कैंपेन की, बुनियाद Awareness program की। तो यहाँ पर मैम बैठे थे, बच्चे बैठे थे, उनके पेरेंट्स बैठे थे। तो इसके साथ साथ हमने वीडियो रिकॉर्ड करनी शुरू की, मैंने मैम से बातें करनी स्टार्ट की। इसके साथ साथ अभी वीडियो जो थी प्रोग्राम की ये शुरुआत ही थी। और फिर हम, मैं और मैम अलग अलग बातें बोल बोल कर वीडियो को रिकॉर्ड कर रहे थे। फिर मैम मैम को बता रही थी कि इस वीडियो में मैं कुछ भी आ, मतलब इस वीडियो को मैं एज इट इज़ नहीं लगाने वाली हूँ, तो आपको डरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि इस वीडियो के ऊपर बाद में मैं वॉइस दूँगी। तो मैम खुश हो गई। इसके बाद आ, मुझे मेरी क्लास की जो स्टूडेंट थी प्राची, वो मिली। प्राची मुझे हमेशा कहती रहती है मैम मुझे भी यूट्यूब पे आप वीडियो बनाते हो, यूट्यूब पर नहीं लगाते, इस बार आप यूट्यूब पर वीडियो ज़रूर लगाना। तो मैंने प्राची के साथ वीडियो ली। ये हमारे स्कूल के बच्चे थे, इनके साथ हमने फ़ोटोज़ ली। साथ साथ ये हमारे स्कूल की स्कूल के टीचर्स थे, पेरेंट्स थे, सबके साथ हमने फ़ोटोज़ ली। फिर ये थी प्राची, ये सबसे अच्छी बच्ची लगती है मुझे मेरी क्लास की। उसके बाद फिर ये फंक्शंस जो था, मतलब जो अवेयरनेस प्रोग्राम था वो स्टार्ट हो चुका था। यहाँ पर बीओ मैम और डीओ सर आ चुके थे। यहाँ पर बीओ मैम जो थे वो हमारे डिस्ट्रिक्ट जो एजुकेशन ऑफिसर हैं उनका स्वागत कर रहे थे बुके देकर। इसी तरीके से जो बाकी सदस्य थे उनका भी स्वागत किया गया। और ये जो सेशन था मतलब इसमें यहाँ पर बुके देकर सबका स्वागत किया गया। इसके बाद यहाँ पर बच्चों ने स्वागत गीत गाए और बहुत सारे कल्चरल एक्टिविटीज़ की गई। इसके साथ साथ स्कूल, जिस स्कूल में ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया गया था वो स्कूल भी बहुत अच्छा था। उस स्कूल के जो प्रिंसिपल थे, सीआरसी के जो मेंबर थे या जो हेड थे, उनका सम्मान किया गया। इसके बाद यहाँ पर एक वीडियो क्लिप के माध्यम से आपको दिखाया जा रहा है कि किस प्रकार मतलब इस बच्ची ने बुनियाद में ये सिलेक्ट हुई और कैसे इसकी जो लाइफ है वो चेंज हो गई, मतलब इसका स्टडी की तरफ जो रवैया है वो बदल गया। ये बुनियाद जो कैंपेन, बुनियाद अवेयरनेस कैंपेन इसलिए लगाया गया था ताकि हमें बुनियाद के बारे में पता लग सके। इसमें बच्चों को सेलेक्ट किया जाता है और फिर उन बच्चों को एट क्लास के बच्चे होते हैं उन्हें सेलेक्ट किया जाता है, उन्हें कोचिंग दी जाती है कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए तैयार करने के लिए। फिर बुनियाद के जो बच्चे होते हैं उन्हें &super100 के लिए तैयार किया जाता है। &super100 में टेंथ क्लास के बच्चे आते हैं, उन्हें इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में कोचिंग दी जाती है फॉर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स लाइक जैसे जेई के एग्ज़ाम है, नीट का एग्ज़ाम है, जैसे बड़े-बड़े एग्ज़ाम्स होते हैं, आईआईटी में बच्चे सेलेक्ट होते हैं, तो वो सब बुनियाद mission के तहत ही हमारा उद्देश्य क्या है, बच्चों को आगे लेकर जाना। तो यहाँ पर इस वीडियो क्लिप के माध्यम से हमें ये सब बताया गया था। इनके पेरेंट्स जो थे वो बता रहे थे कि किस प्रकार जो बच्चा है उनका बच्चा आगे आगे बढ़ता गया। ऐसे ही अ, उसने बताया कि कैसे मतलब ये ऑनलाइन अ, जो एजु कॉम्पिटिटिव तैयारी होती है, ऑनलाइन तैयारी है, उसमें वो किस प्रकार से पढ़ती है, कैसे डिसिप्लिन खुद से ही अ, जो है वो क्रिएट करती है। तो इसके बाद इसके जो पेरेंट्स थे अ, वो भी बता रहे थे, अपने जो अनुभव हैं उनको साझा कर रहे थे। साथ-साथ इसके अ, मतलब इन इनके पापा ने बहुत सारी बातें बताई, इसकी मदर ने बहुत सारी बातें बताई। तो ये इस प्रकार से जो क्लिप है वो हमें दिखाई गई थी ताकि उनके पेरेंट्स भी जो है वो अवेयर हो सके, वो अपने बच्चों को आगे बढ़ा सके। इससे इसके बाद यहाँ पर कुछ ये बताया गया कि कौन से कौन से बच्चे जो थे वो आईआईटी में सिलेक्ट हुए mission बुनियाद के माध्यम से। mission बुनियाद के माध्यम से यहाँ पर अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट के बच्चे बताए गए, जैसे कुछ एक बच्चा था गन्नौर का था, ठीक है, इसके साथ उकलाना हिसार से था। तो इस प्रकार हमारे हरियाणा से जो बुनियाद mission के तहत जो बच्चे सिलेक्ट किए गए थे उनकी वीडियो क्लिप्स हमें दिखाई गई। तो ये था यहाँ पर वीडियो क्लिप के माध्यम से हमें जागरूक करना, अवेयर करना। कुछ मोटिवेशनल क्योट्स दिखाए गए और इसके साथ-साथ ऐसे ही कुछ वीडियो क्लिप्स चलती रही। बीच-बीच में ये हमारी मैम की कलाकारियाँ <laughs> हमारे मैम वो जो क्योट्स थे वो लिखते रहे। इसके साथ यहाँ पर फंक्शन स्टार्ट हुआ। ये बच्चों ने कल्चरल जो प्रोग्राम है उसको यहाँ पर डांस को रिप्रेजेंट करना स्टार्ट किया और इन बच्चों का डांस बहुत अच्छा था। इन्होंने अपने मतलब बहुत अच्छे से इसको तैयार किया हुआ था। फिर ये थी रितु मैम, मैं और रितु मैम लास्ट में बैठे थे और ये लास्ट में ये रितु मैम जो है वो मेरी वैसे भी बेस्ट फ्रेंड बन चुकी है। फिर हम ऊपर रूम में गए, वहाँ पर मैंने और मैम ने कुछ वीडियो क्लिप्स बनाई और फिर थोड़ा सा हमने देखा कि ये स्कूल कैसा है। और इसके बाद हम आगे की तरफ चलते हुए फिर से हम प्रोग्राम की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि अभी प्रोग्राम जो है वो ख़त्म नहीं हुआ था। फिर हमने सोचा कि चलो अब नीचे जाया जाए। यहाँ पर मैम को लेकर हम नीचे गए। फिर ये दोनों मैम जो है आपस में बातें कर रही हैं, ये आपस में डिस्कस कर रही थी ये हमारा स्कूल कैसा है, तुम्हारा स्कूल कैसा है, इस तरीके की बातें ये मैडम दोनों कंटिन्यू करती रही और मैं इनकी वीडियो बनाती रही।
इसके बाद हमने थोड़ी सी हंसी मजाक की क्योंकि ये लास्ट टाइम में जो प्रोग्राम था वो अब ख़त्म भी होने वाला था और हम भी थोड़े से ये हो चुका था हमें कि अब हमें भी घर जाना है। इसके बाद यहाँ पर जो लास्ट में डी ओ सर की स्पीच हो, हुई यहाँ पर उन्होंने भी बताया। इसके बाद जो यहाँ पर टीचर थे उन्होंने बताया कि आप किस तरीके से बुनियाद mission के तहत बच्चों को जोड़ सकते हैं, मतलब बच्चों को सिलेक्ट करके उन्हें कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए तैयार कर सकते हैं ताकि बच्चों का जो भविष्य है वो आगे अच्छा हो जाए। और यहाँ पर फिर ये प्रोग्राम ख़त्म हो गया था तो जो बच्चों के पेरेंट्स हैं वो भी घर जाने लगे थे। बच्चों के लिए खाने के लिए समोसे, ब्रेड पकोड़े, रिफ़्रेशमेंट का प्रोग्राम किया गया था। तो बहुत अच्छा प्रोग्राम था। यहाँ पर हमने भी ब्रेड पकोड़े खाए, मैम ने भी खाए, मैंने मैम को रिकॉर्ड कर लिया। उसके बाद फिर हम खा पी कर घर की तरफ रवाना हो गए। तो आज का दिन हमारा बहुत अच्छा रहा, हमने बहुत कुछ जाना। इसी तरीके से आप हमारे चैनल के साथ बने रहें, ऐसे ही वीडियोस आपको देखने को मिलती।